हेलो फ्रेंद्स वेल्कम बाक टू माय चानल मैंस किचिन आप सबका स्वागत है जैसे कि आप जानते हैं सर्दियां आ चुकी हैं और हमें अपनी खानपान में कुछ बदलाव भी लाने पड़ते हैं जिसे हमारी बॉडी हेल्दी रहे तो इस बार मैं आपके लिए लेकर आया हो तिल और लहसुन की चट्नी तिल का महत्व आप सब जानते ही हैं कि सर्दियों में हमें तिल का सेवन करना चाहिए क्योंकि इसके अंदर जो ओइल्स होते हैं वो हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छे होते हैं तो इस चट्नी को बनाने के लिए आज हम ले रहे हैं आप में 10-15 कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तमाल किया है अगर आपको तीखा पसंद है तो आप दूसरी मिर्च का भी यूज कर सकते हैं यहां मैंने ड्राय कोकोनट लिया है 20 ग्राम करीबन और यहां मैंने दिया है सॉल्ट एस पर यूर्ट टेस्ट इस चट्नी को बनाना बहुत ह असान है सबसे पहले हम ग्यास पे पैन रखेंगे और शुब हमारे तिल है इनको हम करेंगे ड्राय रोस्ट इसको करीबन 2-3 मिनिट तक हमें ड्राय रोस्ट करना है स्लो फ्लेम पे क्योंकि तिल बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं इसलिए आपको ध्यान रखना है उसे ल ठंडा इन दे में टाइम हम उसी वाले पैन में तो 12 से हम कश्मीरी लाल मिर्च और नारियल को ड्राय रोस्ट करेंगे वैसे तो यह ड्राय ही है बट कई बार हम घर में रखते हैं मॉइस्ट्यर आ जाता है इसको ड्राय रोस्ट करना जरूरी है करीबन 1-2 मिनिट के बाद रोस्ट होने के बाद आप ग्यास बंद कर दें और इसको भी हम ठंडा होने के लिए सेम प्लेट में निकाल लें हमनी जो ड्राय इंग्रीटियंट यूज के हैं इनको थोड़ा सा ठंडा होने थे उसके बाद हम इसको ब्लेंडर में मिक्स करेंगे अब आप एक ब्लेंडर ले लें और इसके अंधर यह जो हमने रोस्ट करके तिल और कश्मीरी लालमिच और नारियल भी रोस्ट किया था वह डाल दींग और साथ में हम आट करेंगे में लेसं की कलिया लेसं बहुत अच्छा टेस्ट देता इस चट्णी में इसलिए आप जितना जालना चाहें उतन रिलीज कर देंगे जो हम नहीं चाहते इसको हमें तरदरा ही पीसना है अब यह हो जाने के बाद इसे आप एक प्लेट में निकाल लीजे क्योंकि अभी हमारी मिक्सी चलाने के बाद ही थोड़ा सा गरम हो जाता है इसलिए इसको हम दो मिनिट का रेस्ट देंगे ताकि इसमें जो गुठियां बन रही है वो हट जाएं और यह पाउडर फॉर्म में बन जाएं देकि अब यह ठंडा हो चुका है और यह पाउडर फॉर्म में आ चुका है इसमें कोई lumps नहीं है, तो अब हम इस stage में add करेंगे इसमें नमक, नमक इसमें थोड़ा जादा ही डलता है, इसलिए अब अपने तेज के recording डाले, मैंने आपे 1.5 चमज करीबन नमक इसमें add किया है, मैं हमीशा pink salt यूज़ करता हूँ, क्योंकि वो सेहत के लिए अच्छा होता अब बस हमाई चट्नी बनके बिल्कुल ready है, इसको हम एक airtight container में store कर लेंगे, और इस चट्नी को आप अच्छे से साफ बतन में store करके रख सकते हैं, और ये एक महने तक के लिए use कर सकते हैं, फ्रेंड इसको use करने का भी दो तरीके हैं, कुछ लोग इसे dry खाना पसंद करते और कुछ लोग इसको घी के साथ या फिर oil के साथ खाते हैं, मेरा तो फेवरिट घी के साथ है, तो आप एक चमच इस तरह से घी ले लीजे काटोरी में और एक चमच इसमें जो powder form है, उसे mix कर लीजे, और ये चट्नी बिल्कुल तयार है, इसे आप खा सकते हैं, पराठे, पूरी या फिर इसी के साथ भी खा सकते हैं, और सुखी चट्नी आप डाल सकते हैं, वड़ा पाओ में, तो देखा फ्रेंड्स कितनी आसानी से हमने तिल की चट्नी बना लिए लहसन के साथ, जो कि खाने में है तो बहुत टेस्टी, और काम करती हैं, इम्मिनुटी जर्दी आप जरूर तेल का सेवन करिए और ये चट्नी बना कर इस्तिमाल कीजिए, क्योंकि ये बनने में तो बहुत आसानी से बन जाती है, और रह भी जाती है करिबन एक मेहने तक, तो इस चट्नी को जरूर बनाएए और इंजॉय कीजिए, मिलते हैं एक बार फिर अगल प्रेसिपी में, THANKS FOR WATCHING, BYE!